हलो दोस्तो आज हम आपको एक पुरानी मस्जिद दिखाने जा रहे हैं जो पुद्रत का करिश्मा कहें 600 साल पुरानी मस्जिद है जो की अभी तक पानी के अंदर डूबी हुई थी मगर अब पानी सूप जाने के बाद वो मस्जिद बाहर आई दर असल ये बात बिहार की है बिहार में नवादा जिले में रजवली गाओं के पास एक मस्जिद जो डेम के अंदर पानी में डूबी हुई थी लोग बताते हैं कि ये 600 साल पुरानी मस्जिद है अभी तक डेम में पानी ही पानी बुआ करता था इसलिए मस्जिद दिखाई नहीं देती थी उसका गुंबद सिर्फ बाहर से दिखाई देता था लोग गुंबद देख करके कहते थे कि लगता है पानी के अंदर मस्जिद बनी है अब जब डेम का पानी सुखा कम हुआ पानी सूख गया तो मस्जिद नजर आई सबसे पहले शारुख दावर खान वहां जाकर पहुँचे कैमरा लेकर उन्होंने इसको देखा उन्होंने सबसे पहले इसको अपने यूट्टूब चैनल मनमोजी बाबा पे डाल दिया लोगों के अंदर इस बात पहुझे लोग देखने के लिए वहां तक पहुँचे पुदरत का करिश्मा ये है कि आज तक वो महजित सही सलामत मौजूद है वहाँ पहले गाम हुआ करता था लोग वहाँ रहते थे बसते थे लेकिन जब डेम बनना हुआ तो लोगों लोगों से चले गए और अलग जाकर उन लोगों ने अपना अपना घर बना लिया आज भी महाँ लोगों के घरों के निशान मौजूद हैं घर तो गिर गए मगर निशाना अब भी वैसे बाकी हैं मगर मस्जित लोग पताते हैं 600 साल हो गई इसको बने कुए ये मुगल के जमाने की बनी भी मस्जित है क्योंकि इसमें गुंबत और नक्षुनिगार जो बने हैं ये मुगल खांदान के हैं पहले ऐसी मजदें बनती थी मजजित ऐसे ही सही सलामत खड़ी है मगर पानी के अंदर रहने की वज़ा से उसका गेट तूटकर गिर गया है वही पर वजू खाना था गेट के पास लोग बताते हैं कि यहां से वजू करके लोग मस्जित में नमास प तूट गया मगर मस्जित अभी तक ऐसे ही सही सलामत मुझूद है इससे पता चलता है कि मस्जित बहुत ही मजबूत बनाई गई है उसकी दीवारें उसकी बुनियादें बहुत ही मजबूत हैं जो की सेकरों साल पानी में डूबे रहने के बावजूद भी अभी तक ऐसे ही सही सलामत खड़े हैं लोग पताते हैं कि मस्जिद के अंदर जाने वाले जितने लोग देखे हैं वो कहते हैं कि मस्जिद के अंदर महराब, मिम्बर वगरा सब कुछ वैसे ही सही सही सलामत मुझूद है जैसे पहले बना हुदा था साली इमारत ऐसे ही मस्जिद के जितने हुडूद हैं मस्जिद के हुडूद ऐसे ही मस्जिद अपने हद में सही सलाम कायब है आज भी लोग देखने के लिए वहां जमा होते हैं और आप भी इसको देखिए और ऐसे ही दूसरी वीडियो देखने के लिए आफ़राद चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेर करना ना भूलें